आज ना मैं कुछ एक्सप्लोर करने वाला हूँ जिसे देखने के बाद आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होने वाला है।
मज़ा आया।
हम्म, जैसा कि आप लोगों को भी पता है कि आप लोगों के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन होता है, तो आज हम लोग इसी डेवलपर ऑप्शन के कुछ Secret settings के बारे में बात करेंगे जिसे कि आप लोगों को ज़रूर देखनी चाहिए। तो सचिन वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इसे बिना स्किप किए उसे कंप्लीटली ज़रूर देखें। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता देता हूँ कि आप लोगों को अपने फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन कैसे ऑन करना है। तो सिंपली इसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाना होगी। सेटिंग में आ जाने के बाद यहाँ पे इस एक अबाउट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा। जैसे अबाउट फ़ोन पे टैप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन, उसमें टैप करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं बिल्ड नंबर। सिंपली इसमें छः से सात बार आपको टैप करना है, आपको अपने फ़ोन के पासवर्ड दे देनी है। यहाँ से आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। सभी फ़ोन का थोड़ा थोड़ा अलग सेटिंग रहता है, तो आप लोग थोड़ा चेक कर लीजिएगा। ओके, बैक आते हैं। बैक आने के बाद फिर से आते हैं अपने सिस्टम में। सिस्टम में आने के बाद यहाँ पे नीचे देख सकते हैं हमारे फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन आ चुका है। सिंपली जैसे ही टैप करेंगे तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ जो जितने भी मेन मेन ऑप्शंस हैं ना, मैं आप सभी को वो बताऊँगा। ओके, सारे नहीं बताऊँगा, मेन मेन ऑप्शंस आप लोगों को सिर्फ बताऊँगा। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं Memory. इसमें आप लोगों के फ़ोन की जो Memory है तो उसका डिटेल्स यहाँ पे आपको शो हो रहा है कि कितना यूज हो रहा है। देख सकते हैं तीन घंटा, सिक्स घंटा, twelve hour, one day. Okay, यहाँ पे देख सकते हैं apps, memory use by apps के द्वारा कितना आपका इंटरनल यूज किया गया, ये भी आप लोगों को शो हो जाएगा। ओके, तो फिलहाल ये बैक आते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट ऑप्शन है ये टेक bug report. इसमें क्या होगा, आप लोगों के फ़ोन में यदि कोई भी छोटा मोटा यदि इशू होता है तो यहाँ से आप लोग बग रिपोर्ट पे टैप करके उसे रिपोर्ट कर सकते हैं। ओके, फिर बात करते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे डेस्कटॉप बैकअप पासवर्ड। ये डेस्कटॉप बैकअप पासवर्ड में क्या होता है, यदि आप लोग फ़ोन को रीसेट वगैरह करते हैं तो बैकअप रीसेट वगैरह करने के बाद बैकअप करने का ऑप्शन आता है ना, जब आप लोग बैकअप करेंगे तो उस टाइम यहाँ पे बैकअप का पासवर्ड मांगा जाएगा। यदि आप लोग कुछ इंपॉर्टेंट फाइल वगैरह रखते हैं तो यहाँ पे बैकअप पासवर्ड पे सेट कर सकते हो, कोई दूसरा आदमी फ़ोन से आपका बैकअप नहीं कर पाएगा। तो जब तक नहीं आप पासवर्ड डालेंगे तब तक ये आपका बैकअप नहीं होगा। तो इस तरह से ये सेटअप बैकअप पासवर्ड आप लोग लगा के रख सकते हो। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट में यहाँ पे क्या है ना, Stay awake. इसमें क्या होगा ना, आप लोग जैसे ही इसे इनेबल करेंगे तो आप लोग जब भी फ़ोन को अपने चार्जिंग में लगाएंगे तो ये आपका स्लीप मोड में कभी नहीं जाएगा, जब तक कि ये आपका ऑन रहेगा। ऑफ करने के बाद उसके बाद ये आपका स्लीप मोड में जाएगा चार्जिंग के टाइम। ओके, सिर्फ चार्जिंग के टाइम। नेक्स्ट बात करते हैं enable Bluetooth HCL snop log. जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, वैसे ये हम लोगों के कोई काम का नहीं है, ये डेवलपर से लोग इसका यूज करते हैं, तो ये फिलहाल छोड़ देते हैं। बात करते हैं अब नेक्स्ट की, तो यहाँ पे देख सकते हैं OEM Unlocking. ये OEM Unlocking क्या है तो मैं आपको बता दूं, ये OEM यानी कि ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर अनलॉक। जब आपके फ़ोन को रूट करना होता है तो उस टाइम इसे OEM unlock को इनेबल करना होता है। हम्म, तो ये होता है OEM unlock का यूज। वैसे ही रूट वगैरह फ़ोन को अब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, फ़ोन वैसे भी बहुत सारे ऑप्शंस फ़ोन में ऑलरेडी दिए रहते हैं। ओके, तो अब बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। तो यहाँ पे देख सकते हैं Running services, आप लोग इसे जैसे ही टैप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, देख सकते हैं आपके फ़ोन में कौन कौन सी सर्विसेज रनिंग है। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑडियो इफेक्ट, मैसेंजर, ये सब हमारा रनिंग है, बैकग्राउंड प्रोसेस में है। तो यहाँ से आप लोग ये चेक कर सकते हो। ओके, बैक आते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं WebView, WebView का इसमें क्या होगा ना, जैसे कि कोई आपको व्हाट्सएप वगैरह पे लिंक वगैरह सेंड करता है ना, तो आप लोग जैसे ही टैप करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं सिस्टम WebView में शो हो या फिर क्रोम ब्राउजर में, ये पता नहीं ये क्रोम ब्राउजर का ऑप्शन है यार, आपको फ़ोन में यहाँ पे क्रोम ब्राउजर का भी ऑप्शन मिलेगा। ये डिफ़ॉल्ट आप लोगों के फ़ोन में क्रोम ब्राउजर में सेव रहता है। हम्म, तो जैसे ही वो लिंक पे टैप करेंगे तो वो डायरेक्ट आप क्रोम ब्राउजर पे चल जाएंगे, या तो फिर सिस्टम WebView पे रहेगा तो वो आपके सिस्टम WebView में वो पेज या वेबसाइट ये आपका ओपन होगा। ओके, इसे बैक आते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ। अब बात करते हैं नेक्स्ट की, तो यहाँ पे देख सकते हैं DSU लोडर। इसका काम क्या है कि यदि आपके फ़ोन में एंड्रॉयड 11 है तो इसे ऑन करने से ना ये एंड्रॉयड 12 के रोम को ना आपके फ़ोन में बूट कर देगा। वैसे ये सब डेवलपर्स यूज करते हैं, हम लोगों का ये कोई काम का नहीं है। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट, तो यहाँ पे देख सकते हैं सिस्टम यूआई डेमो मोड। इसमें क्या होगा ना, आप लोग जैसे नॉर्मल यहाँ पे देख सकते हैं हमारा 61% है, यहाँ पे नेटवर्क कौन सा नेटवर्क यूज कर रहा हूँ ये सब हमारा शो हो रहा है। ओके, तो जैसे आप लोग इसे इनेबल करेंगे तो यहाँ आपका ऊपर सब कुछ कंप्लीटली खत्म हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं 100% शो हो रहा है, वाईफाई का शो हो रहा है और यहाँ पे बैटरी लेवल वगैरह फुल है। वैसे ये भी डेवलपर्स यूज करते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह यूज करने के लिए, ताकि कुछ भी ऊपर में शो ना हो। और यदि आप लोग इसकी पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो ये आपको ऊपर लिंक आई बटन पे मिल जाएगा, टैप करके आप लोग देख सकते हैं इसकी पूरी डिटेल्स में। ओके, तो चलिए अभी बैक आते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं क्विक सेटिंग डेवलपर टाइल्स। इसमें क्या होगा ना, आप लोग जैसे ही ये ऑन करेंगे ना ये सब, वैसे मैंने एक स्पेशल वीडियो इसका बना रखा है तो आप लोग वो भी डिस्क्रिप्शन में जाके ये लिंक पे टैप करके देख सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो ऊपर में एक आप लोगों को नया फीचर से देखने को मिलेगा। ओके, आप लोगों को इसके पूरी डिटेल्स में यदि वीडियो देखनी है तो आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो आप लोग इसे टैप करके देख सकते हो। ओके, फिलहाल ये भी बैक आते हैं और अब बात करते हैं यहाँ पे एक मेन ऑप्शंस की, जो कि बहुत ही सच्ची में मेन है, यूएसबी डिबगिंग। इसमें क्या होगा ना, आप लोग जैसे ही इसे इनेबल करेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ कि इनेबल करने से क्या होता है, आप लोग जब पीसी में कोई ऐप्स वगैरह यूज करते हैं और उसे फ़ोन में कनेक्ट करना रहता है तब इस, इसे ऑन करना होता है यूएसबी डिबगिंग को, हम्म, क्योंकि उस टाइम इसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। इसे आइडेंटिफाई, फ़ोन को आइडेंटिफाई करने के लिए इसे ऑन करना पड़ता है। अब बात करें यदि नेक्स्ट की, तो अब मैं थोड़ा नीचे आता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं बग रिपोर्ट शॉर्टकट, ये शॉर्टकट आप लोग इनेबल कर सकते हैं। बग रिपोर्ट वगैरह आपके फ़ोन में होता है तो डायरेक्टली आप लोग सेंड कर सकते हो। ओके, अब एक और ज़रूरी ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं सेट मॉक लोकेशन ऐप। इससे क्या होगा ना, आप लोग किसी को भी ना fake location सेंड कर सकते हैं। हाँ, व्हाट्सएप वगैरह पे यदि आपको किसी को fake location वगैरह सेंड करना है, आप लोगों की आइडेंटिफाई यदि नहीं बतानी है, उसे छुपानी है, तो यहाँ से आप लोग fake location का यूज कर सकते हैं। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन पे देखने को मिल जाएगा, तो टैप करके आप लोग देख सकते हैं किस तरह से fake location किसी को सेंड किया जा सकता है। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कुछ और। और थोड़ा नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं शो रिफ्रेश रेट का एक ऑप्शन मिलेगा। आप लोग जैसे ही इनेबल करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे, मैं, मैं अपने फ़ोन में कितने रिफ्रेश रेट पे यूज कर रहा हूँ। यहाँ हमारा शो रहा है सिक्सटी, ओके वन ट्वेंटी अभी है, ओके वन ट्वेंटी रिफ्रेश रेट यहाँ पे हमारा अभी फ़ोन वर्क कर रहा है। ये भी ऑफ कर देते हैं। ओके, अब मैं आता हूँ और नीचे, यदि थोड़ा और नीचे आते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन से देखने को मिल रहा है मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव। हम्म, यदि आप लोग इसे इनेबल कर देते हैं तो आपका मोबाइल डेटा जो है ऑलवेज एक्टिव रहेगा। ओके, फिलहाल मैं ये ऑफ कर देता हूँ, मैं नहीं चाहता हूँ कि हमारा ऑलवेज एक्टिव रहे। थोड़ा और नीचे आने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ डिफ़िकल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन। इसमें क्या होगा ना, आप लोग का ये मैनुअली यहाँ पे जैसे ही आप लोग पीसी वगैरह में कनेक्टेड करते हैं तो यहाँ पे आपको ऐसा ही कुछ ऑप्शन से देखने को मिलता है, फाइल ट्रांसफ़र या फिर या आप लोग पीटीपी चाहते हैं तो वो आपको सेट करना पड़ता है। यदि आप लोग चाहते हैं कि ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाए तो जैसे ही आप लोग फाइल ट्रांसफ़र पे सेट कर देंगे, जैसे ही आप लोग पीसी में कनेक्ट करेंगे ये डायरेक्ट आपका फाइल ट्रांसफ़र वाला ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा। ओके, सेट करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ से आप लोग इसे इनेबल करके सेट कर सकते हो। ओके, अब थोड़ा और नीचे आते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कुछ और नए नए ऑप्शंस। और हाँ, यदि आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ आप लोग लाइक कर दीजिएगा। ये स्पेशली शो टैप्स, ये स्पेशली यदि आप लोग यूट्यूब वीडियो वगैरह शूट करते हैं तो यहाँ पे शो टैप्स का यूज कर सकते हैं। शो टैप्स में क्या होगा ना, यदि आप लोग फ़ोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं, जहाँ आप लोग टैप करते हैं ना तो ये आपको एक पॉइंट डॉटेड बन जाएगा। जहाँ आप लोग टैप करते हैं तो यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं, जहाँ मैं टैप करता हूँ तो उसके नीचे एक बॉल जैसा बन जाता है। तो इस तरह से पता चलेगा कि आप लोग कहाँ पे टैप कर रहे हैं। यदि आप लोग अपनी ऑडियंस को बताना चाहते हैं तो इसका यूज आप लोग कर सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छी है। ओके, मैं भी इसे ऑफ कर दे रहा हूँ। अब नेक्स्ट है हमारा पॉइंटर लोकेशन। ये पॉइंटर लोकेशन क्या है ना, आप लोग जहाँ पे अपने फ़ोन पे टैप करेंगे एक पॉइंटर बन जाएगा। ओके, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। ओके, ये लाइक this, ऐसा कुछ। तो यदि मैं नहीं चाहता हूँ ये पॉइंटर लोकेशन तो इसे भी चलिए ऑफ कर देते हैं और मैं आपको कुछ और नए नए ऑप्शन से दिखाता हूँ। यदि मैं नेक्स्ट ऑप्शन की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं शो सरफेस अपडेट। इसमें क्या करना है, जैसे कि अपने दोस्तों के साथ प्रैंक वगैरह करने के लिए ये नॉर्मली यूज कर सकते हो, वैसे इसकी ज़रूरत तो नहीं है, यदि करना चाहे तो कर सकते हैं। जैसे कोई भी आपके फ़ोन में कुछ भी अपडेट थोड़ी सी भी होती है ना, तो ये आपके फ़ोन में फ्लैश एक्टिविटी शो करना लगेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी ये हमारा स्टॉप है, कुछ भी थोड़ी एक्टिविटी होगी ये हमारा फ्लैश जलेगा, देख सकते हैं। ओके, इस तरह से ये आपका वर्क करेगा। तो ऐसे दोस्तों को ऑन करके आप लोग दे, दे सकते हैं, कहीं फ़ोन वगैरह ख़राब तो नहीं होगा, ऐसा कुछ सीन हो सकता है। तो फिलहाल इसे ऑफ कर देते हैं। अब नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं शो लेआउट बाउंड। इसमें क्या होगा ना, आप लोग जैसे ही इनेबल करेंगे आप लोगों की जितने भी लोगो वगैरह, जितने भी कुछ सेटिंग वगैरह शो रहे हैं उसमें बाउंड्री लाइन, लाइन दिखाने शो हो जाएंगे कि कौन सा कितना स्पेस ले रहा है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ ऊपर सर्च का ऑप्शन है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हमारा सर्च है इतने एरिया में आप लोग टैप करेंगे तो ये सर्च वाला आपका ये वर्क करेगा, यानी कि ये हमारा इतना स्पेस ले रहा है। ओके, फिलहाल ये बैक आते हैं और इसे मैं ऑफ कर देता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं force, force article layout direction. इसमें क्या होगा ना, ये आपका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा फ़ोन का। जैसे हमारा देख सकते हैं बैटरी लेवल वगैरह इधर से हो रहा है, टाइम वगैरह इधर से हो रहा है। जैसे ही चेंज डायरेक्शन पे टैप करेंगे ये हमारा लाइक this पूरा फ़ोन का सब कुछ ए टू जेड यहाँ पे देख सकते हैं सब कुछ चेंज हो चुका है। यदि कोई लेफ्ट हैंड ज़्यादा यूज करता है तो इसका यूज वो लोग कर सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट, तो यहाँ पे देख सकते हैं विंडोज एनिमेशन स्केल। ये सब बेसिकली क्या है ना, आप लोगों के फ़ोन को फास्ट और स्लो ये बनाने में काम करेगा। मैं आपको बता देता हूँ वो कैसे। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं विंडोज एनिमेशन, यहाँ पे जैसे यदि मैं टेन एक्स पर दे देता हूँ तो ये हमारा फ़ोन का ना सब कुछ स्लो हो जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। जैसे कि कोई भी सेटिंग वगैरह ऑन करेंगे ना तो यहाँ पे देख सकते हैं एकदम लाइक this, एकदम स्लो में स्टार्ट हो रहा है। तो इस तरह से आप लोग अपने फ़ोन को स्लो और फास्ट कर सकते हैं। ओके, पहले तो मैं ये वन एक्स पे कर देता हूँ नॉर्मली। यदि आप लोग इसे ऑफ कर देते हैं तो एकदम क्विकली ये आपका वर्क करेगा। ये भी कुछ ऐसा है और मैं आपको दिखाता हूँ कुछ और। ये तीनों ऑप्शंस आप लोगों को इसी से रिलेटेड देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट सेकेंडरी डिस्प्ले। इसमें आपको क्या करना है, आप लोग जैसे ही टैप करेंगे तो एक मैं दिखाता हूँ सेकेंडरी डिस्प्ले आप लोगों को शो हो जाएगा। और हाँ, एक बात ध्यान रखिए, ये सिक्योर वाला में आप लोग टैप करें। जैसे मैं सेवन ट्वेंटी या टेन एट्टी पी पे करता हूँ तो सिक्योर वाला में टैप करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा सेकेंडरी डिस्प्ले यहाँ पे शो हो रहा है। मैं अपने फ़ोन में जो भी करता हूँ तो यहाँ पे हमारा सेकेंडरी डिस्प्ले में शो हो रहा है। तो वैसे भी ये सब भी डेवलपर्स के लिए यूज के लिए हम लोग का ये कोई काम का नहीं है। फिलहाल मैं ये ऑफ कर दे रहा हूँ। ओके, यदि नन, ओके लाइक this. अब नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे स्मॉलेस्ट में आप लोगों को ये देखने को मिलेगा ना, जैसे आप लोग इसे टैप करेंगे। और एक बात यहाँ पे ये ध्यान रहे, जैसे ये 392 है तो इसे आप लोग जैसे ही मैं 600 करता हूँ, और ध्यान रहे 600 एंड 700 से ज़्यादा बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट करना पड़ जाएगा। तो प्लीज़ इसे, इस बात को थोड़ा ध्यान रखें। जैसे मैं ये 600 पर करूँगा ना तो ये हमारा फ़ोन का देख सकते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, जैसे मैंने वो 600 पर डाला, ये हमारा फ़ोन का सब कुछ एकदम छोटा छोटा हो गया। हम्म, जैसे ये कोई ब्राउज़र वगैरह ओपन करते हैं तो यहाँ पे कुछ देखिएगा, जैसे पीसी वगैरह में कैसे यूज होता है बिल्कुल उसी तरह से न्यू टैब वगैरह ओपन हो रहा है। तो ऐसा कुछ आप लोग यूज कर सकते हैं। फिलहाल मैं अभी नॉर्मल कर दे रहा हूँ। ओके, 392, थ्री नाइन्टी टू, ये हमारा हो जाएगा नॉर्मल। ओके, अब मैं आपको कुछ और नए नए ऑप्शंस दिखाता हूँ। और हाँ, वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब, अब बात करें नेक्स्ट ऑप्शन की, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं force four X M S A A. इससे क्या होगा ना कि जब भी आप लोग अपने फ़ोन में कुछ भी हैवी वर्क कर रहे हो, या तो फिर कोई गेम वगैरह खेल रहे हो, बी जी एम आई खेलो, या तो फिर कोई free fire, call of duty या कोई भी गेम खेलो, तो ये थोड़ा सा आप लोगों के फ़ोन के परफॉर्मेंस को बेटर करेगा। हाँ, यानी कि मैं आप लोगों को बताऊँ तो ऐसा बोल सकते हैं कि जैसे कि क्वालिटी आपके फ़ोन की ना बढ़ जाएगी। हाँ, जैसे थोड़ी ग्राफिक आपकी कम है तो वो ग्राफिक को थोड़ा सा हाई लेवल पे ये आपका कर देगा। तो इसका यूज आप लोग एक बार करके ट्राई कर सकते हो। ओके, अब नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। तो थोड़ा नीचे आते हैं, डोंट कीप एक्टिव्स। ओके, इसमें क्या होगा ना, जैसे आप लोग टैप करेंगे ना तो आपके फ़ोन में जितने भी बैकग्राउंड, जितने भी ऐप्स हैं ना, वो आपका ऑटोमेटिकली वर्क करना बंद हो जाएगा। हाँ, जितने भी जैसे बैकग्राउंड में जितने भी ये हमारा ऐप्स वगैरह है, ये हमारा वर्क नहीं करने लगेगा। तो इस तरह से आप लोग इसका यूज कर सकते हैं, don't keep active. Background process limit, इसका भी कुछ इसी तरह का सीन है। आप लोग बैकग्राउंड में कितने ऐप्स को रन करवाना चाहते हैं तो उस तरह से ये आप लोग यूज कर सकते हैं। तो फिलहाल चलते हैं और नेक्स्ट, और मैं आपको दिखाता हूँ कुछ और इम्पॉर्टेंट सेटिंग। ओके, और तो फिलहाल मैंने जितना भी मेन मेन सेटिंग्स थे मैंने आप लोगों को बता दिया। यदि और सेटिंग्स की बात करें तो मैंने जितने भी मेन मेन सेटिंग थे मैंने आप लोगों को सारे सेटिंग्स बता दिए Developer options के। तो आप लोग चाहे तो इसे इनेबल करके यूज कर सकते हैं। और हाँ, वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो जल्दी से आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी।
ये बढ़िया था गुरु।
हम्म, यदि ये वीडियो आप लोगों को बढ़िया लगी तो एक लाइक आप लोग जरूर कर दीजिएगा। यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए तो चैनल को ना आप लोग जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं करते हो आप लोग तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वो जो लाल वाला बटन दिख रहा है ना, बस उसे क्लिक करके ब्लू हरा जैसा बनता है उसे बना दीजिएगा और बेल आइकन पे ऑल पे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आप सभी को हमारा नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो बस इसी तरह से आप लोग अपना प्यार बनाए रखिएगा, सपोर्ट करते रहिएगा और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए ना, वो भी आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं। मैं नेक्स्ट वीडियो में उसे कवर करने की कोशिश करूंगा। यदि आप लोग मुझसे बातें करना चाहते हैं तो मैंने अपना इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो फॉलो करके आप लोग मुझसे बातें कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching bro.